ॐ श्री गणेशाय नमः। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतो वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ॐ शांति शांति शांति। आप सभी साधकों के हृदय में विराजमान ईश्वरीय सत्ता को मेरा शत शत नमन। बंधुओं, मैं ज्योति त्रिपाठी आप सबके समक्ष आचार्य शंकर द्वारा रचित ग्रंथ bhaj govindam की व्याख्या हेतु पुनः उपस्थित हुई हूँ। मित्रों, अब तक हमने इस ग्रंथ के 21 श्लोकों की व्याख्या कर ली है और आज अपनी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए श्लोक संख्या 22 की व्याख्या होनी है। तो आइए श्लोक संख्या 22 को देखते हैं। रथ्या चरपट विरचित कंथा पुण्या पुण्य विवर्जित पंथा योगी योग नियोजित चित्तो रमते बालन मत्तव देवा। भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते। जो योगी केवल गुदड़ी धारण करता है, अर्थात पहनता है, गुदड़ी यानी फटे पुराने और एक से अनेक बार जिन कपड़ों की सिलाई की गई हो वो गुदड़ी उसको धारण करता है। जो गुण और दोष अर्थात पाप पुण्य से परे की राह पर है, जिसका मन अपने लक्ष्य में, अपने चित्त में उस पूर्ण ईश्वर की तरफ, ब्रह्मन की तरफ संयुक्त हो चुका है और जो पूरी तरीके से ईश्वरीय चेतना में रमता है, उसका जीवन बच्चों की तरह बालवत, उन्मत्त, पागल की तरह ही होता है। मित्रों, आज के इस श्लोक में आचार्य शंकर ने सन्यासी की महिमा का बखान किया है। सन्यासी अर्थात एक ऐसा व्यक्ति जिसने पूर्ण तत्व का ज्ञान प्राप्त कर लिया है, जो सत्य और असत्य के परे जा चुका है, जिसको जीवन की सत्यता पता चल चुकी है, जिसको हम एनलाइटमेंट व्यक्ति भी कहते हैं, जिसको हम ब्राह्मण भी कहते हैं और जिसको हम योगी भी कहते हैं और जिसको हम सन्यासी भी कहते हैं। ऐसे व्यक्ति ने आध्यात्मिक राह पर वहां पर पहुंचा है जहां पाप और पुण्य दोनों ही एक समान है, जहां पर सत्य और असत्य के परे की बात है, जो ऐसे मार्ग पर है जहां पर कुछ न लेना है न कुछ देना है, जिसने अपने सारे पोजीशंस को, अपने सारे रिलेशंस को, अपने सारे ट्रांजैक्शंस को, इन सब को अपने से अलग कर दिया है, जिसके लिए आंतरिक पूर्णता ही उसका धन है, जिसको बाहरी चीज़ों के सुख की, बाहरी सुख साधनों की आवश्यकता नहीं है। वो अपने में ही आनंद में रहता है और अपनी ही राह चलता है। वो ऊपर से तो देखने में बहुत गरीब, क्योंकि वो गुदड़ी फटे पुराने कपड़े वस्त्रों का धारण करने वाला है, किंतु अंदर से वो बहुत धनवान है। ऐसे व्यक्ति को रात में सोने के लिए स्लीपिंग पिल्स की आवश्यकता नहीं पड़ती, चाहे बाहर के साधन संसाधन उसके पास कुछ भी ना हो। और हम और आप इस चीज़ को बहुत बार अनुभव कर चुके हैं कि बहुत धन धान्य होने पर, बहुत सुख साधन होने पर भी, बहुत मुलायम बिस्तर होने के बाद भी हमें नींद से वंचित होना पड़ता है, हमें नींद नहीं आती है और हमें नींद को लाने के लिए स्लीपिंग पिल्स की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन एक ऐसा व्यक्ति जिसने तत्व को जान लिया है, इस संसार की वास्तविकता को समझ लिया है, वो भले फटे हाल रहे, पागल की तरह रहे, बच्चों की तरह रहे, लेकिन उसको सोने के लिए स्लीपिंग पिल्स की ज़रूरत नहीं पड़ती, सुख साधन के लिए बाहरी सुखों की साधन की आवश्यकता नहीं पड़ती। आचार्य इस श्लोक के माध्यम से बताना चाहते हैं कि पूर्णता भीतरी होती है, बाहरी चीज़ों से हमें पूर्णता प्राप्त नहीं हो सकती, चाहे हम जितनी चीज़ों को इकट्ठा कर लें। एक पहुंचा हुआ मनुष्य जो अपना लक्ष्य प्राप्त कर चुका है, जिसके अंदर अपने और पराये का भेद मिट चुका है, जो अपने को शरीर का मालिक समझता है, यानी शरीर को चलाने वाली जो सत्ता है वो जानता है, ऐसा व्यक्ति बच्चों की तरह, पागल की तरह रहता है। हमारे शास्त्रों में भी कहा है कि बाह्य जगत के प्रति ऐसे व्यक्ति के मानसिक दृष्टिकोण को परिवर्तित देखा गया है। वास्तव में वो बालक है नहीं, ना वो पागल ही है, फिर भी वो उन्हीं की तरह है, क्योंकि उसमें वही गुण हैं जो एक बच्चों में होते हैं, इसलिए उसको बालक के समान या पागल के समान। जैसे कि प्यार और घृणा, ये हम सभी बच्चों में पाते हैं और उनके मन में जो भी भावना जैसी भी उठती है, वो बच्चे चूंकि किसी विकार से ग्रस्त नहीं है, निर्विकार हैं, इसलिए अपनी उस भावना को एज it is व्यक्त कर देते हैं। लेकिन दूसरे ही क्षण वो उस बात को भूल जाते हैं और फिर घुल मिलकर खेलते हैं। जिस क्षण में उनकी जो मानसिक प्रवृत्ति होती है वो उसी क्षण उसमें पूरे लीन है। खेल रहे हैं तो पूरी तरीके से खेल रहे हैं, भूल गए कि हमारी एक घंटे पहले इनसे लड़ाई भी हुई थी। वो भूतकाल को वर्तमान में खींच के नहीं लाते, वर्तमान में ही जीते हैं। तो जो योगी है, जो तत्व ज्ञान का ज्ञाता है, उसकी भी मानसिक स्थिति ऐसी होती है, उसका भेद मिट चुका होता है, मित्रता दुश्मनी सब समाप्त हो चुकी होती है। वो सब में उसी परमात्मा को देखता है, उसको अपने और पराये का द्वैत का भाव ही मिट चुका होता है। वो एक ही देख रहा है, एक ही रस हो गया है, एक सत्ता में है, अद्वैत में वो जीता है। इसलिए उसको कहा जाता है कि ऐसा व्यक्ति लक्ष्य को प्राप्त कर चुका है, तत्व को प्राप्त कर चुका है। ठीक ऐसे ही जो पहुंचा हुआ संत है उसको केवल वर्तमान से मतलब रहता है। उसको ना तो भविष्य की चिंता होती है और ना ही बीते हुए कल की कोई चिंता होती है। वो सिर्फ जीवन को अभी और बस केवल यहाँ इस तरह जीवन जीता है, जैसे कि एक छोटा सा बालक। समाज में जो उन्मत्त व्यक्ति है यानी पागल व्यक्ति है, उसकी दशा भी कुछ इसी प्रकार की होती है। वो अपने ही मन में, अपने ही विचारों में परिपूर्ण है। सड़क पर वो किनारे आपको जाता हुआ अकेले में ही मुस्कुराता हुआ दिख जाएगा। उसको मुस्कुराने के लिए किसी साधन की जरूरत नहीं है। वो हमें पागल लगता है, लेकिन वो अपने में ही मस्त है। इसी तरीके से संत जो है वो अपने आनंद में है। उसको अपने आनंद को पाने के लिए किसी बाहरी आवरण की, सत्ता की, साधन की आवश्यकता नहीं है। ऐसा व्यक्ति ही संत कहलाता है। आजकल तो हर व्यक्ति संत है, लेकिन संत का मतलब बहुत ऊंची स्थिति को प्राप्त करना। कहने का अभिप्राय है कि ऐसा व्यक्ति साम्य अवस्था में रमता है, उसका चित्त शांत रहता है, उसके आंतरिक जीवन का रास्ता गुण अवगुण, अच्छे बुरे, दुख सुख, इन सब से हटकर है। इन द्वंद्वों में उसका जीवन नहीं बीतता। इन द्वंद्वों का पता हमको आपको चलता है। जब हमारा मन इस संवेदनशील जगत की में सृष्टि करता है तब हम गुण और अवगुण को देखते हैं, लेकिन जो महापुरुष है, जो संत पुरुष है, वो इन सब के परे है। उसको जगत में कहीं भेद नहीं दिख रहा है, सारे जगत में वही एक परम तत्व दिख रहा है। वो सब में खुद को, अपने को उससे एकाकार मानता है। तो जो व्यक्ति तीनों गुणों से ऊपर उठ चुका है उसकी ये दशा होती है और उसके लिए ना तो कोई कर्तव्य है और ना, ना ही कोई अकर्तव्य। ऐसा हमारी भगवत गीता जी में बताया गया है कि जो व्यक्ति गुणातीत है, तीनों गुणों से ऊपर उठकर जीवन जीता है, उसके लिए कोई कार्य नहीं है। ऐसे महापुरुष को जिसने तृष्णा और वासना पर विजय प्राप्त कर ली है, जिसका अपने लक्ष्य के साथ पूर्ण योग हो गया है, ईश्वरीय चेतना प्राप्त हो गई है, ऐसे मनुष्य का मन और बुद्धि इस संसार में रहते हुए भी ऐसी स्थिति में होती है कि वह मनुष्य अपने शरीर का गुलाम नहीं होता, वो अपने मन के हिसाब से नहीं चलता, इसलिए उसका शरीर अपने लिए कुछ मांग नहीं करता। उसको शरीर को सेटिस्फाई करने के लिए कुछ भी बाहर से मांगने की जरूरत नहीं है, चाहे वो खुशी के लिए, चाहे वो आकर्षण के लिए, चाहे वो भव्यता दिखाने के लिए, क्योंकि वो जानता है कि मैं शरीर नहीं हूँ, मैं शरीर से परे हूँ, लेकिन संसार में इस शरीर की न्यूनतम रक्षा करने के लिए कुछ चाहिए तो चाहे वो पुराने कपड़े हों, चाहे वो फटे पुड़े हों, चाहे वो गुर्दड़ी हो, वो उसमें ही मस्त रहता है। समाज में हर व्यक्ति का अपना कर्तव्य है और जहाँ कर्तव्य है वहाँ अधिकार, क्योंकि कर्तव्य और अधिकार सदैव साथ साथ चलते हैं। लेकिन ऐसे व्यक्ति के लिए कोई कर्तव्य नहीं होता, लेकिन फिर भी वो समाज में अपने शास्त्र के अनुसार एक सेवा के भाव को लेकर के चलता है। इसलिए अपने स्वार्थ के लिए नहीं, परमार्थ के पर्पस से वो सामाजिक कार्य करता है और वो समाज से ऐसा व्यक्ति कम से कम लेता है। हम और आप तो कम मेहनत में अधिक लाभ को ढूंढते हैं, लेकिन जो संत पुरुष है, जो महापुरुष है, जो तत्व ज्ञान का ज्ञाता है, वो समाज से कम से कम लेता है और भारत के ऋषियों की पारंपरिक वेशभूषा से भी ये इंगित होता है, क्योंकि वो जंगल में रहते हैं, जंगली फल मूल पत्ते खाकर रहते हैं, वृक्षों के नीचे रहते हैं, शमशान के समीप रहते हैं। अपने लिए वे केवल एक कमंडल रखते हैं। इस देश के महात्माओं की जो प्रवृत्ति दुनिया से कम से कम लेने की और अधिक से अधिक देने की ही रही है, उसी के कारण उनको आदर और सम्मान मिलता है। लेकिन आज आज व्यक्ति कम से कम देना हो और अधिक से अधिक लेना हो, कम से कम परिश्रम हो और अधिक से अधिक उपलब्धि हो, इस तरफ जा चुका है। इन्हीं सब बातों के कारण आचार्य कह रहे हैं कि ऐसा व्यक्ति गुदड़ी धारण करते हुए अपने जीवन को बिताता है, इधर उधर सड़क के किनारे घूमते हुए, छोटे कपड़ों में, फटे कपड़ों में, उसे इन चीज़ों से कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसमें कौन सी डिजाइन है, वो कितना सिला है, कितना फटा है, क्योंकि इसका उद्देश्य यही है, उन्हें दुनिया से अपने लिए कुछ प्राप्त करना नहीं है, केवल न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति को करना है, ना कि कहीं किसी से कोई कंपटीशन या प्रतियोगिता को बढ़ाना या दिखाना है। यही है हमारी संस्कृति। लेकिन आज की विचारधारा में बहुत परिवर्तन है, इसलिए सुखमय जीवन वाले सुसंस्कृत समाज को बर्बर और जाहिल और अनैतिक समाज की बुराइयों से दूर रखने के लिए शास्त्र का अध्ययन, सत्संग का साथ और संतों की वाणी को जानना, सुनना, समझना अति अति आवश्यक है। क्योंकि जो हमारा वैदिक कल्चर है उसने हमेशा आंतरिक रिचेस की बात की है, आंतरिक रूप से धनवान होने की बात की गई है। ऐसा महापुरुष जो है वो अंदर से धनवान होता है, ऊपर से भले ही वो फटा पुराना पहनते हुए गुदड़ी में दिखता रहे और वो गरीब दिखे। वो गरीबी नहीं है, गरीबी वो है जब आवश्यकता भर का भी नहीं है और आदमी वंचित है न्यूनतम आवश्यकताओं से, वो गरीबी है। लेकिन यद्यपि होने के बाद भी यद, अगर आदमी बिना दिखावे के इस तरीके का जीवन जीता है और सत्य को जानता है, किसी लोभ लालच के तहत आकर्षित नहीं है, तो ऐसा व्यक्ति गरीब नहीं, सिंपल है। वो सिंप्लिसिटी है जो हमारी स्वयं की ऐच्छिक गरीबी है, अर्थात हमारा खुद की इच्छा रंग ढंग सजे सजाए या आकर्षण या नए नए ओढ़ने पहनने दिखावे में ना हो, अपनी इच्छा से वॉलंटरली हम अगर ऐसा जीवन जीते हैं होने के बाद भी, तो वो सिंप्लिसिटी है। लेकिन अगर हमारे पास है ही नहीं और हम उसके लिए तरस रहे हैं तो वो गरीबी, हम वंचित हैं, न्यूनतम आवश्यकताओं से वंचित हैं, तो वो गरीबी है। तो जो संत पुरुष हैं वो सादगी का जीवन जीते हैं, वो गरीबी का जीवन नहीं है, वो उनका दुर्भाग्य नहीं है।
ज्ञानी गरीब नहीं है, सिंपल है। और क्यों? क्योंकि वो अपने में पूर्ण है। वो अपने में पूर्णता को प्राप्त कर लेता है तो उसको किसी बाहरी इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती कि वो अपनी पूर्णता को दर्शाए। और हम जब अपूर्ण होते हैं तो बाहरी चीज़ों से अपने को दिखाते हैं, बताते हैं कि हम इतने सक्षम, समर्थ, मजबूत और इतने भरे पूरे हैं। तो इस श्लोक के माध्यम से आचार्य एक ऐसे सन्यासी की, ऐसे योगी की, ऐसे तत्ववेता की बात कर रहे हैं जो पूर्ण है, जिसको दुनिया से कोई लेना देना नहीं है, जो दुनिया में पाप पुण्य दोनों के परे है, जो पूरी तरीके से आध्यात्मिक जीवन कम से कम आवश्यकताओं के तहत जी रहा है, जो बिना स्लीपिंग पिल्स के बहुत अच्छी नींद सोता है और बहुत से साधन संसाधन महलों वाले लोग भी स्लीपिंग पिल्स के बिना बहुत से मुलायम गद्दों पर भी सो नहीं पाते। उसका कारण है कि बाहरी चीज़ों से हम कभी भी पूर्ण हो नहीं सकते। हमें पूर्णता प्राप्त करने के लिए आंतरिक रूप से धनवान होने की ज़रूरत है। आंतरिक धनवान अगर हैं तो काम चल जाएगा, लेकिन बाहरी धनवान बहुत होने के बाद भी अगर हम आंतरिक रूप से खा खोखले हैं तो हमारा काम नहीं चलेगा और हम भटकते रहेंगे और जीवन का सही उद्देश्य प्राप्त करने में असमर्थ होंगे। क्यों? क्योंकि बाहरी चीज़ों का यह स्वभाव है कि वो आती है फिर जाती भी हैं, उनका आना और फिर जाना यानी वो अस्थाई है। लेकिन आंतरिक धन पूर्णता जब हमारे अंदर आती है तो जो एक बार आएगी वो दोबारा जाने वाली नहीं। यही हमारी वैदिक संस्कृति इसी चीज़ को बार बार बताने का प्रयास करती है कि सत्य क्या है, तुम कौन हो, स्वयं को जानो। आज के श्लोक में इतना ही, शेष पुनः। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।